यहां पे हमें डिवाइड करता है PX polynomial को GX Normal division की तरह लिखो GX इसको सबसे पहले हम लिखेंगे X square और एक order में लिखेंगे Plus 1 एक constant है इसको बाद में लिखो Decreasing power of X में लिखो ज्यादा असान होगा आपके लिए इसके बाद जिसमें डिवाइड करना है उसको इसके अंदर लिखो X4 3X square 4X plus 5 हमारा concentration पूरी तरह से इस पे और इस पे होगा First visit जो हमारा होता है maximum power वाले उन पे होगा X square में क्या multiply कर दे कि export हो जाएगा यहां X square है अगर मैं X square और multiply कर दूँगा तो दोनों का multiplication क्या आजाएगा export अब multiply करो X square into X square यह आगया export minus X or X square को multiply करेंगे तो minus X cube और plus 1 को X square से करेंगे तो plus X square अब हम जब minus करेंगे तो यह नीचे के science change हो जाएगे यह cancel अब देखो X cube भी नीचे आएगा maximum power वाले हम पहले लिखते हैं अब देखो यहाँ पर minus 3 X square minus X square यह आजाएगा minus 4 X square then 4 X plus 5 सबको नीचे ले लो उपर कुछ भी नहीं छोड़ना है सारा नीचे ले लो जो भी बचा हुआ हमारे पास अब देखो यह X square यह X cube अगर इस X square को X से multiply करें प्लस X से तो यह बन जाएगा X क्यों और minus X को X से multiply करेंगे तो minus X square plus 1 को X से multiply करेंगे तो plus X अब इसके बाद यहाँ minus करो तो यह plus हो जाएगा यह minus यह cancel minus 4X square plus X square यह क्या आएगा minus 3X square 4X minus X यह क्या आएगा हमारा 3X plus 5 इसका मतलब अब हमें क्या करना है X square है इसको minus 3X square बनाने के लिए सिर्प minus 3 से इसको multiply करना पड़ेगा तो यहाँ ले लो minus 3 minus 3 से करेंगे तो minus 3X square then minus 3 और X minus X minus minus plus 3X और minus 3 into 1 यह आगया minus 3 चलो अब इसको minus करने के लिए साइन को चेंज करना पड़ेगा यह cancel यह cancel 5 plus 3 8 यह एट मिन्स हमारा जो डिमाइंडर है वो 8 है एड जो हमारा result है वो X square plus X minus 3 है that's it thanks